तो कैसा अगर आप लोग ओपो के फोन यूस कर रहे और अगर आपको Google Play Store में कुछ इस टाइब का Error सो करता है जिसमें लिखा रहता है Unfortunately Google Play Services has stopped तो इसे कैसे आप लोग फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा विलका इकन को प्रेस कर लेना है अगर आपको इस टाइप की प्राब्लम सो होती है और आपका प्ले स्टोर ओपन नहीं हो पाता तो सिम्पल आपको अपनी फोन की सेटिंग्स ओपन करना है Apps पे क्लिक करे, App Management पे क्लिक करे, सर्च बार पे क्लिक करे आप लोग प्ले यहाँ पे आपको Google Play Services मिलेगा, then Google Play Store तो सिम्पल आपको इनपे क्लिक करना है उसके बाद Stories पे क्लिक करे, Manages पे उस पे क्लिक करके Simple आपको उनका डाटा क्लिन करना होगा Google Play Services का और Google Play Store का, इन दोनों का यह आपको डाटा क्लिन करना है अब आप अपने फोन में प्ले स्टोर को यूस कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के So I hope आप लोग को वीडियो अच्छे लगी होगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जय मता दी